हलो फ्रेंग्स, हिंदी ओडियो बुक में आपका स्वागत है As a Man Think It, दुनिया वर में सेल्फ एल्प के एक्षेत्र में बहुती मशूर पुस्तक है अगर हम कहीं कि यह पुस्तक स्वें को समर्थ बनाना या फिर स्वें को सिद्ध करने के बारे में लिखी गई है तो अतिश उक्ति नहीं होगी यह चोटी सी पुस्तक हमें यह बताने के साथ साथ कि हम महान बन सकते हैं हमें महान बनने में एक टूल की तरह काम करती है सत्य हमें उन सीमों से मुक्त कर सकता है वह हमारे जीवन को बदल सकता है जिन से हम घिरे हुए है सत्यात्ता बहुत ही शक्तिशाली होता है जब इसे साधारन भासा में आसान तरीके से पेश किया जाता है जैम चेलन हमें इस पुस्तक के बाध्यम से स्पष्टर रूप से दिखाते हैं कि कैसे हम उस चावी रूपी ज्यान का प्रियोग करके जिस सभलता की हम कल्पना करते हैं उस महांतम सभलता को और उसे प्राप्त करने के तरीकों को खोल सकते हैं इस पुस्तक को साथ अध्यायों में लिखा गया है जो बेहत सुंदर तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं जैसे पहला अध्याय है विचार और चरित्र दूसरा अध्याय परिष्टितियों पर विचार का प्रभाव वे तीसरा अध्याय है शरीर और स्वास्ते बर विचार का प्रभाव इसी तरह से यह लैबत तरीके से आगे बढ़ती है वह आपको विचार शक्ति का पूरा परीचे करवाती है यह पुस्तक आपको यह बताती है कि किस तरह हम अपने विचार रुपी यंत्र का प्रियोग कर सकते हैं जेम्स कहते हैं कि हम वास्तों में वही हैं जो हम सुचते हैं, हमारा चरित्र हमारे विचारों का फल है. आप अपने भग्या के निर्माता हैं यह नियम परम सत्य है कि जो खोजेंगे उन्हें मिलेगा जो दस्तक देंगे उनके लिए दरवाजे खुलेंगे क्योंकि धैरिय, अभ्यास और निरंतर द्रड़ता के माध्यम से ही आप ज्यान के मंदिर में ताखिल हो सकते हैं जेम सागे कहते हैं कि आप तब तक परिष्टितियों के द्वारा नियंतरित रहेंगे जब तक यह सोषते रहेंगे कि हम बहारी परिष्टितियों से नियंतरित होने वाले हैं आपने अगर नेपोलियन हिल के द्वारा लिखित पुस्तक थिंकेट ग्रोरिच पढ़ी है तो आपने महसूस किया होगा कि विचार की शक्ति कितनी महान है विचार की शक्ति के माध्यम से क्या कुछ नहीं किया जा सकता है जेमिस के सुत्रों को और अधिक समझने के लिए हमें इस पुस्तक को भी पढ़ना या इसके ओडियोबुक सुननी चाहिए यह पुस्तक मूल रूप से एक कविता मन वह मूल शक्ति है जो हर कारिय को एक सांचे में डालती है और बनाती है के रूप में शुरू होती है बोध मता नुसार शुरूआत में दी गई कविता उस पुस्तक का सार होती है अगर आप उस कविता को समझ लेते हैं तो मान लीजिए आपने उस पुस्तक के सार को समझ लिया है और उसमें दी गई एक एसी चाबी को खोज लिया है जो आपकी प्रतीभा, शक्ती और जादू के ताले को खोल सकती है जेम्स एलन द्वारा लिखित पुस्तक एजे मैन तिंकेत का एक उपहर के रूप में आनंद लें यह चोटी सी पुस्तक अपने आप में एक महान खजाना लिये हुए आपके सामने है धन्यवाद, hindi-audiobook.com आपका दिन शुब हो हलो फ्रेंज, हिंदी ओडियो बुक में आपका स्वागत है आज हम जेम्स एलन के द्वारा लिखित पुस्तक एजे मैन तिंकेत सुन रहे हैं जेम्स एलन का जन्म सन 1864 में इंग्लेंड के लिसेस्टर में हुआ था उनके पिता का देहान उनके बच्पन में ही हो गया था जिससे उन पर वे उनके परिवार पर मुस्किलों का पहाड सा तूट पड़ा था एसी परिस्तितियों में उन्हें मात्र 15 साल की आयू में ही पढ़ाही बीच में ही छोड़ने पड़ी थी साल 1902 तक आते आते उन्होंने फैसला किया कि अब वे केवल लिखने का ही कारिय करेंगे इस दोरान उन्होंने अपने लेखन कारिय को कॉंट्रेक्टर्स के माध्यम से भी किया अपनी पहली पुस्तक फ्रों पावर्टी टू पावर पूरी करने के बाद वे इन्फराकोम जो कि इंग्लेंड का दक्षनी पस्चिम तट है वहाँ पर आकर बस कई थे जेम्स वहाँ अपनी मृत्यू परियंत साल 1912 तक रहे जेम्स एलल ने अपने जीवन में 19 बेहत सफल वे ज्यानवर्दक पुस्तके लिखी है आज आप जिस पुस्तक एजेमेन थिंकेत को सुनने जा रहे हैं यहे उनकी सर्वस रेष्ट पुस्तक मानी जाती है यहे पुस्तक विचार की शक्ती पर एक निबंद नहीं है बलकि ध्यान, खोज और अनुवहों का बहु आयामी फल है यहे पुस्तक सभी स्त्रियों और पुरुषों को इस सत्य को खोजने में मदद करने की कुजी है कि वे स्मय खुद के निर्माता हैं वे अपने सुक दुख, वे ज्यान अज्यान के मुख्य शिल्पकार उनके खुद के विचार ही होते हैं इनका निर्माता उनका खुद का मन ही होता है जेम्स एलन, इल्फराकों, इंग्लेंड अध्याए एक, विचार और चरित्र हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम हम वैसे ही हैं, जैसा हम अपने मन में सोचते हैं इस मुहावरे ने केवल हमारे संपूर्ण अस्तितों को ही नहीं समेटा है बलकि यह हमारे संपूर्ण जीवन की हर एक दशा, दिशा और परिष्टित्यों पर पूर्ण रूपेन खरा उतरता है हमारा चरित्र, हमारे संपूर्ण विचारों का ही संपूर्ण फल है हम वास्तों में वही हैं जो हम सोचते हैं जैसे बिना बीज के एक पोधा नहीं उग सकता उसी तरह हमारे विचारों में छिपे हुए बीजों के बिना हमारा कोई भी कर्म उत्मन नहीं हो सकता यह सुत्र उन सभी कर्मों पर भी बिना शर्त लागू होता है जिने हम स्वैप्रेरित या एपुरु योजित या फिर जिने सोच समझकर किया जाता है विचारों का मूल कर्म है और यही हमारे सुक्तु का फल है अतहम जो भी फल पाते हैं चाहे वो मीठे हों या कड़वे ये सभी हमारे विचारों का ही परिणाम होते हैं हम आज जो भी हैं वहे सब हमारे मन में उत्पन होने वाले विचारों के द्वारा रचित और निर्मित हैं यदि हम अपने मन में अज्ञान से ओत प्रोध बुरे विचारों को पनपने देते हैं और सदा उन्हें ही पालते रहते हैं, तो हम अपनी ओर दुख होए दर्द को ही आकरशित कर रहे हैं, और जल्द ही हम दुख से गिरे होंगे, जो हमारे बुरे विचारों का ही परिणाम होगा, इसके विप्रीत, यदि हमारे मन में हम स्वस्त और हिट कर विचार रखेंगे, तो आनंद और सुख हमारा उसी तरह पीछा करेंगे, जैसे धूप में परचाई हमारा पीछा करती है, पुरुस और स्त्री किसी नियम के द्वारा कोशल से रची रचना नहीं है, बल्कि ये तो एक उन्नत्ती है, विचारों का जितना प्रभाव पूर्ण और द्रड़ पर इसी प्रकिरिया के द्वारा नीच और पशुब्रती वाले मनुश्य लगा तार पोशित किये जा रहे हैं, जो दूस्ट्वे गरनित विचारों का ही परिनाम है, हम खुद के विचारों के द्वारा ही अच्छे या बुरे इनसान बनते हैं, हमेशा हम अपने विचारों की शस्तर साला में उन शस्तरों का संधान करते रहते हैं, जिनका प्रियोग हम हमेशा अपने नाश के लिए करते रहते हैं, हम उन उपकरणों को भी बनाते रहते हैं, जिनके द्वारा हम अपने जीवन को सुखत, आनंद में और शांती में बनाते हैं, वे साथ ही साथ समाज को भी इसका लाब देते हैं, हम सही विचारों के चुनाव से वे उनके सच्चे प्रियोग के द्वारा दिव्यता और पूर्णता तक उठ सकते हैं, गलत या बुरे विचारों के प्रियोग के द्वारा हम पशूशे भी नीचे स्तर्तक गिर सकते हैं, इन दोनों चरम चरित्रों के बीच में ही सभी चरित्र स्तर होते हैं जिनके निर्माता कारीगर पालक वे स्वामी हम स्वें होते हैं इस युग की सबसे उर्जावान ताकतवर विश्वास से भरा हुआ दिव्य वचन और दिल को शुक देने वाला आत्मा से संबंदित यह सत्य है कि तुम अपने विचा वातावर्ण और भग्य के कारीगर और रच्यता खुद हो शक्ति बुद्धी और प्रेम की सत्ता और स्वें के विचारों के स्वामी तुम खुद हो और तुम्हारे पास ही रुपानतर्णकारी वे पुनरुत्थान की शक्ति है जिसके द्वारा तुम खुद को वो बनाते जो बनाना चाहते हो, हर परिस्थित को नियंत्रित करने की चावी तुम्हारे हातों में है, तुम अपने हर हाल के स्वामी होते हो, यहां तक कि अपनी सबसे कमजोर और दुराचारी परिस्थिति के मालिक भी तुम खुदी होते हो, उस समय तुमें कमजोर और बेकार, गर के मालिक होते हो जो अपने परिवार को गलत धंग से चला रहा होता है। अपने जीवन को सही दिशा देता है। इस प्रकार खोज प्रयोग, आत्म विसलेशन और अनुबहों के द्वारा अपने विचारों के सुत्र खोज कर आप भी एक बहतरिन मालिक बन सकते हैं। आप जानते हैं कि सोने और हीरे को खोजने के लिए गहन खनन करनी पड़ती है। इसी तरह तुम अपनी आत्मा की खान में गहराख हो दोगे, तभी अपने अस्तितों से जुड़े हर सत्य जान पाओगे। यदि तुम अपने विचारों को देखो, नियंत्रीत करो और उन्हें बदलते हो। और दूसरों वै अपने जीवन और परिस्तितियों में हो रहे बदलाओं के कारण और प्रभावों को महसूस कर, देख कर धहरियपूर्ण अभ्यास और परक करो, अपने हर अनुबहों को, यहां तक की हर दिल के छोटे-छोटे बदलाओं को भी स्वें के बारे में आई बदलाओं के बारे में जानने के लिए प्रियोग करो, जिससे बुद्धी और शक्ति जो तुमें प्राप्त हो रही है, उसे महसूस करो, फिर तुम शायद बिना चूके इस सत्य को सिद्ध कर सकते हो, कि तुम अपने चरित्र को बनाने वाले हो, अपने जीवन को सही सांचे में डालने वाले हो, और अपने भग्या के निर्माता तुम ह इस दिशा में आगे बढ़ते हुए यह नियम परम सत्य है, कि जो खोजेंगे उन्हें अवश्य मिलेगा, जो दस्तक देंगे, उनके लिए दरवाजे अवश्य खुलेंगे, क्योंकि द्रड़ता, धैरिय और अभ्यास के द्वारा ही तुम ग्यान के उज्वल मंदिर में प विच्यार का प्रभाव, आप अपने मन को एक बगीचे के समान समझ कर, या तो उसे बुद्धिमानी से जोच सकते हैं, या फिर उसे लापुरवाई से अपने आप बढ़ने दे सकते हैं, परंतु उसे चाहे जोता जाए, या उसे खाली छोड़ा जाए, या उसकी उपेक् और वे उगाएंगे, एक माली अपने बगीचे में अनावशक खर्पतवार को समय समय पर निकालता रहता है, और उसमें वो ही फलपूल और पेड़ पोदे आदी लगाते हैं, जिसकी माली को चाह होती है, या कहें आवशकता होती है, हमें भी अपने मन रूपी बगीचे को एक माली की तरह लगाता देखबाल करते रहना चाहिए, एशुद, बेकार, अनावशक और अनुचित विचारों को पहचान कर अपने मन से निकाल फेंकना चाहिए, वे आवशक, शुद, उप्योगी और उत्पादक विचारों को फलों और फूलों की तरह सहेज कर उनकी उ इवन के निर्देशक हो, आप ये अपने अंदर विचारों के नियमों को प्रकट कर पाते हो, आप ये हमेशा बढ़ती सत्यता से यहे भी समझ पाते हो कि कैसे आपके विचार की शक्तियां और मन के अन्य गटक आपके सच्चे चरित्र, सकारात्मक परिस्टितियां और आप हर समय यह देखेंगे कि आपके जीवन की बाहरी परिस्टितियां आपके अंतरमन के विचारों से परस पर जुड़ाओ और तालमेल में रहेंगी, इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि हर समय जैसी आपकी परिस्टिति है वह आपके पूरे चरित्र को ही दरसाती रहत इसका अर्थ यह है कि वे परिस्टितियां आपकी विचारधारा के किसी आवशक पहलू से उस समय के लिए इतना करीब से जुड़ी होई है कि वे आपकी प्रगति के लिए आवशक हो आज आप जिस भी स्थितिति में है वह सब आपकी सत्ता के नियमों के कारण ही है आपको इस जगे आपके विचार ही लेकर आई हैं आपके जीवन की सरंचना में संयोग नाम की कोई चीज नहीं है जो भी है वह उस नियम का ही परिणाम है जो अचूक है यह बात उनके लिए उतनी ही सही है जो अपनी परिस्टितियों के साथ तालमेल में कमी का अनुभव करते हैं जितना कि उनके लिए जिने लगता है कि वे परिस्टितियों से संतोष्ट हैं एक प्रगतिशील और जागरुक सत्ता के रूप में आप जहां पर हो वहां इसलिए हो कि आप उससे सीख कर आगे बढ़ सको जैसे आप परिस्टितियों में नहित अध्यात्मिक शिक्षन को सी निकल जाती है और दूसरी परिस्टितियों के लिए जगे बनाती है जब तक आप यह विश्वास करते रहोगे कि आप बाहरी परिस्टितियों द्वारा प्रभावित प्राणी हो तब तक आप परिस्टितियों की मार खाते रहोगे लेकिन जब आपको यह अनुभव होगा कि आप एक रचनात्मक शक्ती हो और उस छिपी होई भूमी और बीज जिससे परिस्तितिया पनपती है पर अपना अधिकार जमा सकते हो तब आप सही माइने में अपने खुद के स्वामी बन जाते हो आतम परिक्षन और आतम सैयम का अभ्यास करने वाले सभी लोग यह जानते हैं कि परिस्तितियां विचारों से ही उत्पन होती है उन्होंने यह देखा है कि उनकी परिस्तितियों में फेरवदल उनकी मानसिक स्थिति में फेरवदल से सीधे अनुपात में होता है यह सही है कि जब आप उत्सुता से अपने विचारों की कम्यों को दूर करने में स्वेय को लगा लेते हो तब आप बहुत जल्दी प्रगती करते हैं और बहुत सारे परिवर्तनों से जल्दी ही गुजरते हैं हर विचार रूपी पीज जिसे मन में विचारों के मध्यम से बोया जाता है वह अच्छी उपज ही देगा और देर सवेर किसी ने किसी कारिय की रूप में फलता पूलता है वह उसमें परिस्थिती रूपी फल अवश्य लगते हैं अच्छे विचार अपने अनुरूप अच्छे फल और बुरे विचार हमेशा बुरा ही फल देते हैं परिस्तितियों का बाहरी जगत विचार के आंत्रिक जगत का निर्मान करता है किसी इनसान को अच्छाई की चरम सीमा तक ले जाने के लिए प्रिये वै ए प्रिये बहारी प्रिस्तितियों के वे मुख्य गटक हैं आप अपने बोय की फ़सल काटने वाले स्वे होने के नाते कश्ट और आनंद दोनों का ही अनुभव करते हो वै उनसे सीखते हो जिनें आप अपने पर हावी होने देते हो एसी आंत्रिक इच्छाओं, आकांक्षाओं और विचारों का अनुसरन करते हुए अपने जीवन की बहारी परिस्तियों के रूप में उनकी पूर्णता तक पहुँशते हो उन्नती और अवनती के नियम सब जगे लागू होते हैं कोई भी व्यक्ति जब अवनती के निचले स्तर पर या जेल जाता है तो परिस्तिती की कुरूरता के कारण नहीं बलकि अपने तुछ विचारों और निमनतम इच्छाओं के द्वारा जाता है एक सच्चे मन वाला व्यक्ति एक आये कही किसी बाहरी शक्ति के दवाव में आकर अपराद से नहीं गिर जाता उसके मन में आपराधिक सुक्षण विचार गुपत रूप से पनप रहा होता है जो आउसर मिलते ही अपनी पूरी शक्ति से प्रकट होता है परिस्थितियां व्यक्ति को नहीं बनाती बलकि उस व्यक्ति का विचार जैसा है उसके लिए वैसी परिस्थिति प्रकट करती है शिवाई हमारे स्वय के बुरे इरादों के ऐसी कोई भी परिस्थिति नहीं होती जो हमें बूराईयों या कष्ट की ओर नीचे ले जा सके इसी प्रकार ऐसी भी कोई स्थिति नहीं हो सकती जो हमारी बिना आच्छी और सफल आकांक्षाओं को निरंतर उप जाए हमें पुन्य सफलता और उससे जुड़े आनंद की और उपर ने उठाए इस प्रकार से हम यह जान जाते हैं कि अपने विचारों के स्वामी होने के नाते हम स्वें को बनाते हैं अपनी परिस्थितियों और वातावर्ण को आकार देते हैं और उसके रचियता भी हम ही होते हैं. हम जो चाहते हैं उसे आकर्षित नहीं करते बलकि हम उसे अपनी और आकर्षित करते हैं जो हम हैं. हमारी महतव कांक्षाई, हमारी पसंद और हमारी इच्छाई कदम कदम पर लिए निष्पल होती रहती हैं हमारे और एच्छाएँ सुएंगी खुराग जो चाहे अच्छा हो या बुरा उसी के द्वारापोशित ठोटी है वह कर्म हमारे बंदि बनाते हैं और अगर वह अच्छे हैं तो हमें मुठ्ट करते हैं आपने कभी न कभी यह मैसूस अवश्य किया होगा कि हमें वहे नहीं मिलता जिसके हम इच्छा करते हैं या जिसके लिए प्रार्थना करते हैं लेकिन आपको पता है कि हमें वहे मिलता है जो हम सही तरीके से कमाते हैं क्योंकि हमारी इच्छाइं और प्रार्थनाईं तभी पूर्ण होती है जब वे हमारे विचारों और करम से तालमेल में होती हैं। इस दृष्टी कोण से देखें तो परिस्थितियों से लड़ने का हमारे जीवन में क्या आर्थ है। इसका सीधा सा अर्थ है कि हम हमेशा बाहरी परभावों से लड़ते रहते हैं, वैसाती साथ उसके कारणों को अपने मन में पोशित वै, सनक्षित करते रहते हैं, यह कारण या तो जागरुक बुराई या फिर ए जागरुक कमजोरी का रूप धारन कर लेता है, लेकिन चाहे वैह जो कुछ भी हो, वैह धारन करने वाले के प्रेतनों को द्रड़ता से रोपता है, और किसी हल को खोजने को मजबूर करता है, हम में से जादातर लोग अपनी परिस्टितियों में सुधार लाना चाहते हैं, परंतु स्वे में बिल्कुल भी सुधार नहीं लाना चाहते और इसलिए हम बंदन में रहते हैं, यदि हम सच्चे आत्म परिक्षन से मूह नहीं चिपाएं, तो हम कभी भी वह पाने से वंचित नहीं होंगे, जो हमारा दिल चाहता है, यह सभी भोतिक विशों के लिए उतना ही सही है, जितना की देवी विशों के लिए, यदि हम केव संपत्ति प्राप्त करना चाहते हैं, तो अपने लक्षय को पाने से पहले हमें अपने महान व्यक्तिकत त्याग करने के लिए तयार होना चाहिए, और हम में से वे शशक्त और शांत जीवन चाहते हैं, उनके लिए तो कितना और कुछ करना होगा, कुछ लोग जो गरीबी स उसे बाहर निकलना चाहते हैं, वे हमेशा इस बात के लिए व्याकुल रहते हैं, कि उनके आसपास का माहुल और घरेलू सुख सुविदाएं सुधरने चाहिए, लेकिन इन परिस्तितियों को बदलने के लिए कि ये जाने वाले काम से जी चुराते रहते हैं, वे मानते हैं कि अपने मालिक जहां वे काम करते हैं, उसे दोका देते रहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें बहुत कम तनक्वा मिलती है, इसलिए वे जो कर रहे हैं, वे है सही हैं। और हमेशा ब्रहमित विचारों में जी रहे होते हैं। कुछ अमीर लोग हैं, जो पेटुपन की वज़े से लगातार दर्दनाग बिमारियों से ग्रस्त हैं, वे इन बिमारियों से चुटकारा पाने के लिए धेर सारा पैसा खर्श्तो करना चाहते हैं, परन्तु ज्यादा खाने की यादत को बदलने के लिए तयार नहीं हैं। वे ज्यादातर चटपटे और मज़ेदार खाने की अपनी इच्छा को हमेशा संतुष्ट करना चाहते हैं, और अच्छा स्वास्थे भी चाहते हैं। इसे लोग अच्छे स्वास्थे के लिए ऐयोग्य हैं, क्योंकि उन्होंने स्वस्त जीवन के पहले सिधान को अभी तक नहीं सीखा है। कुछ मालिक हैं जो गलत रास्ते से धन कमाकर आमीर और ज़्यादा आमीर होना चाहते हैं, जिसके लिए वे चालाकी से सही वेतन ने देकर ज़्यादा काम करवाना चाहते हैं। एसे मालिक स्मरदी के बिल्कुल योग्या नहीं है, जब इनका प्रतिष्ठा और स्मरदी दोनों ही मामलों में दिवाला निकल जाता है, तब ये लोग परिष्टितियों को दोस्त देते रहते हैं, लेकिन वे यह नहीं जानना चाहते कि अपनी इस परिष्टिति के वे ही रुटसाहित कर रहे हैं, जो उन अच्छे फल से संभवते तालमेल नहीं खाते हैं, जो वे चाहते हैं, वे ऐसा करते हुए अच्छे फल को निरंतर निश्फल कर रहे हैं, एसे किससे कई गुना बढ़ सकते हैं और निरंतर चल सकते हैं, लेकिन इसकी आवशक्ता नहीं है, यदि हम दरड़ निश्चे कर लें कि हम अपने मन और जीवन में विचार के नियम के करम को खोजेंगे और जब तक ऐसा नहीं होगा तब तक केवल बाहरी तथ्य तरक के लिए प्रयाप्त नहीं हो सकता परिस्टितियां फिर भी इतनी जटिल हैं विचार इतना गहराई से पैठा है और व्यक्ति व्यक्ति में परसंता की अवस्ता इतनी भिन है कि हमारी समस्त आतम दसा जो हमें पता है केवल जीवन के बाहरी पहलू के तहट किसी के द्वारा आंकी नहीं जा सकती है कोई व्यक्ति किनी कारियों में इमानदार हो सकता है परन्तु अभाव गरस्त है जबकि दूसरा व्यक्ति कई कारियों में बेइमान हो सकता है फिर भी खूब संपत्ती हासिल करता है और इसका आदिकतर मतलब निकाला जाता है कि कोई व्यक्ति इसलिए ऐसफल होता है क्योंकि वह इमानदार है और दूसरा व्यक्ति इसलिए सफल है कि वह बैइमान है और यह सताई निर्ने के फल सोरूप होता है जो यह मान लेता है कि बैइमान व्यक्ति लगबग पूरी तरह से भ्रष्ट है और इमांदार व्यक्ति लगबग पूरी तरह से पुन्यात्मा है गहन ग्यान और विस्तरत अनुभव के आधार पर यह निर्ने कलत पाना चाता है बैवान व्यक्ति में भी कुछ ऐसे परसंसनियगुण हो सकते हैं जो दूसरों में नहीं है और इमांदार व् कारण कष्ट का भी अनुभव करते हैं बैवान व्यक्ति उसी तरह से कष्ट या हर्ष का अनुभव करता है मानव एहम को यह मानना अच्छा लगता है की व्यक्ति अपने सद्गुणों के कारण कष्ट में होता है परन्तु जब तक हम अपने मन से हर रोगी कटू और पूर्णते अन्याई संगत है जो बुरे के बदले अच्छा या अच्छे के बदले बुरा नहीं देगा। जब हमें एसा ज्ञान होता है तब हम यह जान पाते हैं अपने पूर्ण के अज्ञान और अंधेपन को देखते हुए कि हमारा जीवन अभी और सदा से ही न्याई संगत रहा है। हम प्रकती जगत में इस नेम को भली बांती जानते हैं और समझते हैं वैं इसके अनुसार काम भी करते हैं कि आम के बीच से आम का पेड़ ही उगएगा और बबुल के बीच से केवल बबुल का पेड़ ही उगएगा और वैसे ही फल देगा लेकिन कुछ söyleyeई ही इसे मानसिक् जबकि हमारे विचारों के मामले में भी यही नियम लागू होता है, वहां भी यह उतना ही सहजवे अटल है, इसे ने समझने पर हमें परेशानी उठानी पड़ती है, और तब यह नियम हमारी इच्छाओं के अनुरूप सहयोग नहीं देते हैं। कश्ट वे पीडा गलत दिशा में लगाए गए गलत विचारों का प्रभाव है। यह एक संकेत है कि हमारा अपने आप से, अपने अस्थितों के नियम से तालमेल नहीं रहा है। कश्ट का एक मात्र और उचतम कारिय है शुद्धी करना। वह सब जो बेकार और अशुद्ध ह उसे जला देना, वे जो शुद्ध हैं उनके लिए कश्ट खत्म हो जाते हैं। एक बार जब सोने से मेल हट जाता है, तो उसे जलाते रहने का कोई मतलब नहीं होता है। और इसी तरह से पूर्ण रूपेन शुद्ध वे साक्षतकारी पुरुष कश्ट में नहीं रहता। क्रपा, आनंद, मानसिक पवित्रता ही बोतिक संपत्य की अधिकता का माप नहीं है। और यह भी नहीं कि बुरे विचार ही एक मात्र कश्ट, क्लेश और दुख ही बोतिक संपत्य की कमी का परिमाप है। कुछ लोग दुखी और अमीर होते हैं, कुछ लोग धन्य और अमीर भी होते हैं, पवित्रता और अमीरी तभी जुड़ते हैं, जब धन को सही और विवेक से कमाया और इस्तेमाल किया जाता है। गरीब अधिक पीडा का नुववतब करते हैं, जब उन्हें लगता है कि ब जब तक हम खुश, स्वास्थ और सम्रद नहीं होते तब तक हमारी सही अवस्था नहीं होती। खुशी, स्वास्थे और सम्रदी का हमारी परिस्तितियों के आंत्रिक और बाहरी स्थिति से तालमेल का ही परिणाम है। जब हम शिकायत वैतिरिस्कार करना बंद कर देते हैं और उस छिफेवे नियम को, जो हमारे जीवन को संचालित करता है, उसे ढूणना शुरू करते हैं, तब हम खुश, स्वस्त और सम्रद होना शुरू कर देते हैं। हैं वह अपनी तिव्र प्रगती के लिए अपने अंदर छिपी उई शक्तियों और संभावनाओं को खोज करके एक साधन के रूप में प्रियोग करना शुरू कर देते हैं इस सत्या का प्रमान हर इंसान में है और इसलिए नियमित आत्म परिक्षन और आत्म विसलेशन की सरल परताल द्वारा इसे जाना जा सकता है हम मूलबूत तोर पर अगर अपने विचारों को बदलते हैं तो हम अपने जीवन की बहुतिक परिस्तितियों में आई त्वरित बदलाओं को देखकर आश्चरे चकित रह जाएंगी कभी-कभी हमें लगता है कि हम अपने विचारों को गुप्त रख सकते हैं परण्तु ऐसा नहीं है वे जल्दी ही आदत में बदल जाते हैं और आदत परिस्तितियों का रूप ले लेती हैं बुरे और निम्नस्तर के विचार आक्रोश और नसे की आदत बनाते हैं जो पीडा कर्ष्ट और गरीवी का रूप लेते हैं किसी रहके भी विनाशकारी विचार अंसुल जी ठकव आदतें बन जाती है जो ध्यान भंग करने वाली और वीपरीत परिस्तियों का आकार ले लेती है डर संच्चे और एनिरनायक विचार कमजोर और बेमेल आदतों का रूप ले लेते हैं जो ऐसपलता गरीबी और निर्वरता क परिस्तियों के रूप में आकार लेती है आलसी विचार बेमानी और गंदगी का रूप लेते हैं जो गरीबी वे नीचता का आकार लेती है ग्रहनित और दंडनिय विचार हिंसा और आरोप लगाने की यादत का रूप लेते हैं जो चोट लगने वे दंड मिलने वाली परि पूर्जापूर्ण विचार क्रपा और अच्छाई का रूप लेते हैं, जो प्रिय और सुकद परिस्थितियों को आकार देते हैं। रचनात्मक विचार आत्म सैयम और संतुलित मन का रूप लेते हैं, जो शान्ती और विश्रान्ती की परिस्तितियों का आकार लेती है। साहस, आत्म निर्वर्ता और निर्ने के विचार शशक्त और फल्दाई आदतों का रूप लेते हैं, जो सफलता, प्रचूरता और मुक्ती की परिस्तियों को आकार देती है। पूर्जा पूर्ण विचार सफाई पसंद वे उद्दमी आदतों को आकार देती है। म्रदुल वैक्षमासील विचार म्रदुलता की आदत का रूप लेते हैं, जो सुरक्षित वैस्वस्थ परिशितियों को आकार देती हैं। प्रेम पूर्ण और निश्वार्थ विचार दूसरों के लिए श्वें को भूल जाने की आदत का रूप लेते हैं, जो निश्चित और स्थाई प्रचूरता वैं सच्छी समर्दी की परिश्थितियों को आकार देती हैं. लंबे समय तक एक ही तरीके की विचारदारा, चाहे वह अच्छी हो या बुरी, चरित्र और परिश्थितियों पर अपना प्रभाव अवश्य छोड़ती है. हम अपनी परिश्थितियां प्रटेक्स तरीके से नहीं चुन सकते, लेकिन अपने विचारों को चुन सकते हैं, औ जिने हम पोशित करते हैं और एसे अवसर प्रस्तुत होते हैं, जो जल्दी ही अच्छे और प्रभावशली विचारों को सतैपर ले आते हैं. जैसे ही हम अपने नकारात्मक और विनाशकारी विचारों को त्यागते हैं, पूरा संसार हमारे प्रतिम मदूल हो जाता है, और जैसे ही हम अच्छे विचारों को बढ़ावा देते हैं, तो कोई भी दुरभाग्या हमें शर्म और कष्ट से नहीं गेरता है, संसार हमारा बहुरूत दर्शी के लिडोस्कोप है, और हर क्षन जिन विभिन रंगों को प्रस्तूत करता है, वे हमारे सतत उबरते विचारों के अद्वुत चित रहें, धन्यवाद, हिंदी ओडियो बुक टोट कॉम, आपका दिन शुब हो, हेलो फ्रेंड्स, हिंदी ओडियो बुक में आपका स्वागत है, अध्याई तीन, शरीर और स्वास्थे पर विचार का प्रभाव, as a man thinketh, written by James Allen, हमारा शरीर, हमारे मन के आदेशों का अक्षर से पालन, हमेशा एक सेवक की तरह करता है, यह मन के हर क्रियक लापों का पालन करता है, चाहे फिर वे सोच विचार कर चुने गए हों, या स्वत्य प्रकट हुए हों, मन के दुशित, नकारात्मक वे बुरे विचारों के कारण हमारा शरीर बिमार पढ़ जाता है, जिससे हम पतन की और अक्रसर होते हैं, और अगर हमारे मन में खुश, सुंदर, स्वास्थ और सकारात्मक विचार हैं, तो इनकी आग्या पर हमारा शरीर, सुंदर, सफल और य पूरे शरीर को बिमार बना लेंगे। समय समय पर होई रिसर्च में यह पाया गया है कि डर के विचार व्यक्ति को उतनी ही जल्दी मार डालते हैं जितनी जल्दी एक बंदूग की बुलेट। वे लाखों लोगों को निरंतर इसी तरह धीरे धीरे मार रहे हैं। जो लोग किसी जानी पहचानी या अंजान बिमारी के डर में रहते हैं। बिमारी उन्हें देर सवेर अपनी पकड में ले ही लेती है। बिमारी की यह चिंता जल्द ही पूरे शरीर को निरुदसाहित कर देती है और रोग को शरीर में प्रवेस करवाने के लिए इसे कमजोर बना देती है। नकारात्मक वे अशुद्ध विचार चाहे शरीरिक तोर पर प्रहार ने करे लेकिन नाड़ी मंडल पर नकारात्मक प्रवाव अवश्य डालते हैं और उन्हें कमजोर कर देते हैं। सुन्दर, सकारात्मक, शुद्ध वे प्रसंद विचार शरीर को जोस औ लवन्य से सुसजित करते हैं। शरीर नाजुक और ढलने वाला यंत्र है। यह उन विचारों पर ततकाल प्रतिक्रिया करता है जो उस पर प्रवाव डालते हैं। आपके विचार करने की आदत के कारण विचार किये गए विचारों का प्रवाव आपके शरीर पर अवश्य पड़ता है चाहे आपने अच्छे या बुरे पर विचार किया हो प्रभाव अवश्य पड़ेगा जब तक लोग नकारात्मक विचारों को फैलाते रहेंगे तब तक उनमें अशुद्ध और जहरिला रक्त बैहता रहेगा शुद्ध हरद्य और मनन से शुद्ध जीवन और शुद्ध शरीर उत्पन होता है दुशित वे नकारात्मक मन से दुशित वे नकारात्मक शरीर वे जीवन ही उत्पन होते है विचार ही कर्म जीवन और प्रक्टिकरन का स्रोत है स्रोत को अगर शुद्ध करेंगे तो सब अच्छे स्वास्ते की चाहत में जो लोग भोजन का तरीका या शैली बदलते हैं यह तब तक उनकी मदद नहीं करेगा जब तक वे अपने विचारों को नहीं बदल लेते हैं जब हमारे विचार शुद्ध होंगे, तब हमें ऐशुद्ध भोजन की चाहा ही नहीं रह जाएगी, जिनोंने अपने विचारों को शशक्त वैशुद्ध किया है, उन्हें किसी भी हानिकारक जीव से डरने की आवशक्ता नहीं है। स्वस्त विचार स्वस्त आदते मनाते हैं, यदि आप शरीर को पूर्ण स्वस्त रखना चाहते हो, तो अपने मन की रक्षा करो, यदि आप अपने शरीर का नविनी करन करना चाहते हो, तो मन को सुन्दर बनाओ, तुर्भावना, एर्शा, निराशा, नकारात्मक्ता और आप दिखती हैं वे मुर्खता पीडा और गमंड के कार्णूत्पन होती हैं आप आवश्य ही किसी ने किसी ऐसे बुड़े चेहरे को जानते होंगे जो तेजस्वी और एक छोटे बच्चे की तरह मुस्कुरहट के साथ चमक से भरा हुआ होगा और एसे चेहरे भी आप आशा जनक विचारों का परिणाम है एक शशक्त शरीर चमकिला खुश और शांत चेहरा तब तक ही रह सकता है जब तक आप अपने मन में हर्ष सर्भावना और शांत विचारों को आने की खुली चुट देते हो बुजूर्ग लोगों के चेहरों पर साहनुबूती की जुर्या होती है जो शशक्त और सुद्ध विचारों से बनती है लेकिन बहुत से नकारात्मक भावनाओं द्वारा भी बनती है इनमें हम तब तक फर्क नहीं का सकते जब तक उनके विचारों को ने जान लें जिनों उनने धर्म संगत जीवन जिया है उनका जीवन एक अस्त होते सूर्य की तरह शांति पूल स्तब और म्रदूल हो चुका होता है हाल ही में मैंने एक दार्शनिक को उनकी मरत्यू सिया पर देखा वो उम्र के अलावा पूरे नहीं थे उनकी मरत्यू उतनी ही मेठी और शांति पूर्ण थी जितना उनका जीवन था शारेरिक विमारियों को दूर भगाने के लिए खुश दिल विचारों से अच्छा कोई टोक्टर नहीं है दुख और शोक की काली परचाई को हटाने के लिए सदभावना जैसी तसल्ली देने वाली कोई चीज नहीं हो सकती सदा दूस अच्छा के विचार रखना एसा ही है जैसा स्वय निर्मित जेल में रहना परंतु सब के बारे में अच्छा सोचना सब के साथ खुश रहना धहरिये के साथ यह सीखना कि उनमें केवल अच्छाई ही देखना एसे निस्वार्थ विचार स्वरक्यों ले जाते हैं दिन प्र जब तक कोई भी विचार उदेश्य के साथ नहीं जोड़ा जाता तब तक कोई भी प्रतिभा पूर्ण उपलब्दी नहीं बनती बहुत से लोग अपने उच्तम विचार जीवन के सागर में दिशाहिंगती से बहने देते हैं जीवन में विचारों की दिशाहिंता बहुत बूरी होती है अगर जो लोग विपत्ती और विनाश से दूर रहना चाहते हैं तो उनको इस प्रकार बहने से स्वें को रोकना होगा जिनके जीवन में कोई मुख्य उदेशन नहीं होता वे बहुत ही जल्दी तुछ चिंताओं, डर, परेशानियों और अपने प्रति दया रखने के भाव से ग्रस्त हो जाते हैं और ये सभी कमजोरी के लक्षन होते हैं ये ठीक वैसे ही ऐ सबलता, ऐ प्रशंता और कमी की ओर ले जाते हैं जैसे सोच समझ कर आयोजित किये गए अपराद होते हैं क्योंकि कमजोरी शक्ती विक्षित करने के ब्रमाण्ड में टिक नहीं सकती हमें एक न्याय संगत उदेश्य के बारे में विचार करना चाहिए वह उसे यधार्त बनाने के लिए कार्यसील होना चाहिए हमें अपने उदेश्य को विचारों के केंदर में रखना चाहिए उदे पर द्रड़ता से अपनी विचार सक्ती को केंद्रित करना चाहिए। हमें इस उदेश्य को अपना उच्चतम कर्टव्य बनाकर उसकी प्रगती के लिए स्मय को समर्पित कर देना चाहिए। वे अपने विचारों को क्षणिक रूचियों, चाहतों और कल्पनाओं के पीछे नहीं भागने देना चाहिए। यह आत्म सैयम का राजसी मार्ग है और विचार की सच्चिय का गरता है। यदि हम बार बार अपने उदेश्य को पाने में ऐसफल हो रहे हैं तो यह तब तक होता रहता है जब तक हम अपनी कमजोरी से उपर नहीं उट पाते हैं और इस से हम चरित्र के सामर्थे को प्राप्त करते हैं वह सच्ची सफलता का मापदंड होता है वह यह भविश्य के सामर्थे और विज्य की नई शुरू आथ होती है। जिनका कोई महानुदेश्य नहीं होता है उन्हें अपने विचारों को करतव्य के अचूप प्रदर्शन पर किया जा सकता है वह संकल्प और उर्जा को विक्षित किया जा सकता है इसे सिद्ध करने के बाद एसा कोई भी लक्षे नहीं रहे जाता है जिसे प्राप्त नहीं किया जा सकता हो। जैसे शुरिईरीक तोर पर कमजोर लोग, सतर्क और धहरे कूर्ण प्रशिक्षण दुआरा अपने आपको सशक्त बना सकते हैं, वैसे ही कमजोर विचार वाले लोग सही सोच का अभ्यास करके अपने आपको सशक्त बना सकते हैं. दिशाहिंता वे कमजोरी को दूर करके किसी भी उदेश्य के साथ सोचना उन सशक्त लोगों की स्रेणी में पहुचना है जो की सफलता प्राप्ती के लिए एक मार्ग के रूप में पहचानते हैं और जो सब परिस्तितियों को अपने अनुकूल बनाते हैं और जिनके विजार सशक्त हैं वे बिना किसी डर से कोशिश करते हैं और कुशलता से उसे प्राप्त करते हैं अपने लक्षय निर्धारन के बाद हमें मानसिक तोर पर उसको प्राप्त करने का एक सीधा मार्ग बिना दाएंबाएं देखे तैयार करना चाहिए अपने अंदर छुपे वे संस्य और डर के भाव के विचारों से कभी कुछ भला नहीं हो सकता है वे हरदम ऐसा पलता की और ले जाते हैं उदेश्य और जा करने की शक्ति और सभी शशक्त विचार तब रुख जाते हैं जब मन में संस्य और डर के विचार घुश जाते हैं कुछ करने की इच्छा इस ग्या के सबसे बड़े शत्रू हैं और वहे लोग जो उसे बढ़ावा देते हैं उन्हें मारते नहीं बलकि वे हर कदम पर निश्वल होते रहते हैं जिनोंने संस्या और भैपर विजय पाली है उन्होंने ऐस पलता को जीत लिया है उनका हर विचार समर्ते से जुड़ा हुआ है और सभी परेशानियों का साहस के साथ सामना कर उन्हें बुद्धिमानी से वश्मे किया जा सकता है उनके उदेश्य वातारण के हिसाब से बोई जाते हैं और वे एसे फलफूल देते हैं जो समय से पहले नहीं गिर जाते हैं बिना किसी भैके उदेश्य से जुड़ा हुआ वि उचतम और सशक्त बनने के लिए जो यह करते हैं अपने विचारों को अपने उदेश्य के साथ जोड़ते हैं वे अपनी मानसिक शक्ती के जागरुक और बुद्धिमान शाशक बन जाते हैं धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक टोट कॉम आपका दिन शुब हो आप जो भी पाते हो या पाने में ऐसबल होते हैं तो यह सब आपके विचारों का सीधा सीधा नतीजा है इस न्याइपूर्ण व्यवस्थित संसार में जहां संतूलन की कमी विनास ला सकती है वहां व्यक्तिकत जिम्मेदारी अवश्य पूर्ण होनी चाहिए आपकी ताकत या कमजोरी सफलता या एसफलता जय या पराजय सुख या दुख जैसी कोई भी दसा केवल आपकी ही है किसी दूसरे की नहीं है जैसा आप सोचते हैं वैसे ही आप हो जैसा आप सोचते रहते हैं वैसे ही आप बन जाते हैं शशक्त लोग कमजोर लोगों की मदद तब तक नहीं कर सकते जब तक कमजोर लोग मदद लेने के लिए तयार नहीं होते जिस मजबूती को वे दूसरों में देखते हैं उन्हें अपने प्रेतनों के द्वारा उस सामर्थ्य को विक्सित करना होगा केवल और केवल हम खुद ही अपनी दसा को बदल सकते हैं दबाने वाले वे दबने वाले वास्तों में अपने आपको सताने में सहयोगी होते हैं बल्कि देखने में यह लगता है कि वे एक दूसरे को सता रहे हैं पूर्ण ग्यान करम के नियम को दबाने वाले की कमजोरी में और दबाने वाले की दुस्ट प्रियुक्त शक्ति में देखता है पूर्ण प्रेम दोनों के कश्ट को देखकर किसी का भी हनन नहीं करता पूर्ण करुना दबाने वाले और दबने वाले दोनों को ही अपनाती है जिनोंने कमजोरी पर विजय पाली है और सभी स्वार्थी विचारों को त्याग दिया है जो नय तो अत्याचारी है और नय ही वे है जिन पर अत्याचार हो रहा है वे मुक्त है कुछ पाने से पहले जो चाय संसारिक वस्तुए हो हमें अपने विचारों को अति भोगवादी होने से उपर उठाना चाहिए हमें सफलता पाने के लिए सभी स्वार्थों को नहीं तो कुछ को तो छोड़ना ही होगा अगर हमारे सभी विच्यार भोगवादी हैं जिससे हम ने तो ठीक प्रकार से सोच सकते हैं और ने ही ठीक योजना बना पाते हैं इसलिए हम जादातर क्षित्रों में ऐसफल होते हैं हमने अभी तक अपने विचारों को प्रभावशाली तरीके से नियंतिरित नहीं किया है और इसलिए हम गंभीर जिम्मेदारियों को अपनाने के योगयन नहीं होते हम ने तो अकेले कोई कारिय करने में सोतंत्र हैं और ने ही अकेले खड़े रहने में हमने जो विचार चुने हैं हम उनके द्वारा सीमाबद हैं बिना त्याग के ने तो प्रगती हो सकती है ने कोई उपलब्धी मिल सकती है वै हमारी संसारिक सफलता इस बात के सीधे अनुपात में होगी कि हमने किस हद तक स्वार्थी भोगाशक्त विचारों पर काबू पा संगत, सही और आदर्श वादी हम बंद पाएंगे और उतनी ही जादा हमारी सफलता होगी वै हमारी उपलब्तियां उतनी ही अधिक आशिर वादिप वै स्थाई होंगी लोभी, बै-इमान वै दूस्ट इंसान का साथ ब्रमांड कभी नहीं देता लेकिन सरसरी तोर पर महान शिक्षकों ने यह अलग-अलग तरीके से दुनिया को बताया है कि इसको जानने वैसत्य साबित करने के लिए आपको विचारों को उच्च करके अपने आपको पुन्यात्मा बनाने में कारियरत रहना है बोध्धिक उपलब्दियां ज्यान की खोज या जीवन और प्रकर्ति में सुंदर्ता वैसत्य की खोज में अरपित विचारों का नतिजा है एसी उपलब्दियां कई बार महतव कांक्षाओं वै अभिमान से जोड़ी जा सकती है परन्तु वे इन विसेस्ताओं का परिनाम नहीं है वरने लंबे और कठिन परिशरम का वै शुद्ध और निश्वार्थ विचारों का स्वभाविक नतिजा है अध्यात्मी कुपलब्दियां पवित्र महतव कांक्षाओं की सिद्धी है जो लोग लगातार पुन्य वे उच्विचारों की भावना रखते हैं जो उन सब पर चिंतन करते हैं जो शुद्ध वे निश्वार्थ हैं सूर्य और चंद्र की पूर्णता की तरह अवश्य ही अपने चरित्र में पुन्यात्मा वे ज्यानी बनते हैं और एक प्रभावशाली और धनी स्थिति तक उपर पहुंचते हैं हम संसार में उच्च सफलता पा सकते हैं और अध्यात्मिक लोक में भी उच्च स्थिति तक उठ सकते हैं और दंभी, स्वार्थी वे दूसित विचारों को अपने में समा कर हम कमजोर और दुर्भग्य शालिश्थिति में गिर सकते हैं। सही विचार द्वारा प्राप्त विजे को केवल सार्थकता द्वारा ही बनाई रखा जा सकता है। जब सफलता मिलना तै होता है तो बहुत से चूप जाते हैं और सिग्र ही ऐ सफलता को चकते हैं। समस्त उपलब्दियां चाहे व्यापार, बोधिक या अध्यात्मिक जगत में हो निश्चित रूप से निर्देशित विचारों का फल है और उसी नियम के अधीन है और उसका वही तरीका है फर्क सिर्फ प्राप्ति के लक्षे में है। वे जिने बहुत कम मिलता है उन्हें तोड़ा त्याग भी करना चाहिए और जो ज़्यादा प्राप्त करते हैं उन्हें ज्यादा त्याग करना चाहिए। वे जिने उच्चतम मिलता है उन्हें महान त्याग करना चाहिए। धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक टोट कॉम आपका दिन शुब हो। As a man think it, James Allen, अध्याए 6, परिकल्पनाएं और आदर स्वपन देखने वाले इस संसार के मसीहा हैं, जिस तरह से द्रश्य जगत, एद्रश्य द्वारा पोशित है, उसी तरह मानवता सभी परिक्षाओं, गल्तियों और कष्ट में उसके योगी स्वपन देखने वालों की सुन्दर परिकल्पनाओं द्वारा पोशित होती है। मानवता अपने स्वबंद रष्टाओं को भूल नहीं सकती, वे उनके आधर्सों को एसे ही फीका पड़कर मर जाने नहीं दे सकती, वहे उनमें रहती है, वहे उन्हें वास्त्विक्ताओं जैसा मानती है, जैसे की एक दिन वहे उन्हें देखेगी और जान पाएगी. संगीतकार, मूर्तिकार, चित्रकार, कवी, पैगंबर, रिशी, ये जगत के परे की दुनिया के बनाने वाले हैं, सुरग के सिल्पकार हैं, यह जगत सुन्दर है, क्योंकि ये इसमें रहते हैं, उनके बिना श्रमकारी मानोता मिट जाएगी, जो अपने हरदे में एक पूर्देश की कलपना को संजोया था, और उसने उसे खोज निकाला, कोपरनिकस ने संसारों की अनेकता और एक विस्तरत ब्रमहंड के होने की परिकलपना को पोशित किया था, और उसने उसे प्रकट भी किया, भगवान बुद्ध ने निश्क लंक सुन्दर था, और पूर पूर्देश में जो संगीत उमड़ता है, मन में जो सुन्दरता रूप लेती है, तुम्हारे सुक्षमतम विचारों को जो खोबसूर्ती लपेटती है, उसे पोशित करो, क्योंकि उन सब में से हर्षपूर्ण परिस्थितियां और स्वर्गपूर्ण वातावन पन पेंग और बढ़ेंगे, यदि तुम इनके प्रती सचे रहो, तो तुम्हारे संसार का अंतत्य निर्मान होगा, चाहने से तुम पाओगे, आकांक्षा रखने से प्राप्त करोगे, क्या हमारी निम्नतम इच्छाओं को संतूष्टी का पूर्ण माप मिले, और हमारी सुर्दतम आ उच्छ स्वपन देखो, और जैसे तुम स्वपन देखोगे, तुम वैसे बन जाओगे, तुम्हारी परिकल्पना उसका वचन है, जो तुम एक दिन बन जाओगे, तुम्हारे आदर्ष उसकी भविश्यवानी है, जिसे तुम अंत में परदा उठा कर देख सकोगे, मानव देवदूद चलते हैं, सो अपन वास्विक्ता के वीज हैं, तुम्हारी परिस्तितियां हो सकता है प्रतिकूल हो, परंतुवे एसा लंबे समय तक नहीं रहेंगी, यदि तुम एक आदर्ष को मन में रख कर उसे पाने के लिए जीजान लगा दो, बाहर शांत खड़े रहे अक्षव में मंद, एसिक्षित और सभी प्रका की सिष्टताओं से कोशों दूर, परंतु दोनों ही बेहतर जिंदगी के सपने देखते हैं, और वे बुद्धी, कृपा, सिष्टता और सुंदरता की कल्पना करते हैं, वे मानसिक तोर पर एक आदर्ष जीवन परिस्टिती की कल्पना करते हैं, एक विस्तरत सुतंतरता की परिकल्मना करते हैं, और एक बड़ी आकांक्षा उन पर हावी हो जाती है, व्याकुलता उन्हें करम करने के लिए उक्साती है, और वे अपने खाली समयवे साधनों को, चाहे वे अभी कम हैं, अपने सोही शक्तियों और मेल हो जाती है कि वहें उनके जीवन से वैसे ही बाहर हो जाती है जैसे कोई कपड़ा उतार कर फेंक दिया जाता है जैसे जैसे उनके लिए वे अवसर बढ़ते जाते हैं जो कि उनकी विश्तरत होती शक्तियों के कार्यक्षेत्र को समा सके वे उससे हमेशा के लिए बाहर नि इन समर्थे से शाषन करते हैं, वे अपने हाथों में विशाल जिम्मेदारियों के सुप्रों को थामे हैं, वे बोलते हैं और जीवन रुपांतरित हो जाते हैं, श्त्री और पुरुष उनके शब्दों में विश्वास करते हैं और अपने चरित्र को पुने डालते हैं, और स और तुम भी नोजवान पाठक अपने हर्दे की परिकल्पना को पाओगे व्यर्थी च्छा को नहीं चाहिए वह ओची हो या सुन्दर या फिर दोनों का मिस्रण क्योंकि तुम सदा उसकी ओखींचे जाओगे जिससे तुम गुपत रूप से सबसे ज़्यादा प्यार करते ह तुम्हारे हातों में तुम्हारे अपने विचारों का फल मिलेगा तुमने जो कमाया है वह तुम पाओगे ने ज्यादा ने उससे कम तुम्हारे वर्तमान का वातावार्ण चाहे कैसा भी क्योंने हो तुम्हारे विचारों तुम्हारी परिकल्पना तुम्हारे आदर्श तुम्हारे आदर्श द्वारा तुम या तो गिरोगे वैसे ही रहोगे या फिर उठोगे तुम अपने नियंत्रित इच्छाओं जितना उन दर्वाजों से बाहर निकलते हो जो इतने समय से तुम्हें लगता था कि तुम्हारे आदर्शों के लिए रुकावड थे और अपने आपको श्रोताओं के सामने पाते हो। जाते हो और एक समय के बाद वे कहते हैं तुम्हें सिखाने के लिए मेरे पास और कुछ नहीं है अब तुम स्वें गुरू बन गए हो जो थोड़े समय पहले तक बकरियां चराते हुए महानकारियों के गठने के सोपन देखा करता था। बेपरवा, अज्यानी और आलसी केवल चीजों के लिए प्रतेक्स प्रभाव को देखते हुए नैकी स्वें चीजों को भाग्य, किस्मत और संयोग के बारे में बात करते हैं। किसी को धन्वान बनता देख कर कहते हैं, कितना भाग्य शाली है। किसी को सुप्रसिद विद्वान बनता देख वे आस्चरिय से कहते हैं, उस पर कितनी कृपादरष्टी हैं। और किसी सादू प्रवर्ति वाले व्यक्ति और उसका अन्य लोगों पर प्रभाव पड़ते देखकर वे टिपनी करते हैं। देखो किस्मत कैसे हर कदम पर उसका साथ दे रही है। वे उन परिक्षाओं, ऐसवल्ताओं और संगर्ष को नहीं देखते जो इन स्त्री पुरूसों ने अनुभव पाने के लिए सहर स्विकारा है। उन्हें इनके द्वारा किये गई त्याग का, साहसिक प्रेतन का और विश्वास जिसे उन्होंने अपनाया है, का जरासावी द्यान नहीं है, जिससे कि वे अलंध्य दिखने वाले लक्षे को प्राप्त कर सकें, और अपने हरद्य की परिकल्पना को पा सकें। उन्हें मन के अंधकार और दिल के तूटने का कोई एसास नहीं होता, उन्हें केवल प्रकाश और प्रसंता दिखती हैं, और वे उसे भाग्य कहते हैं, वे लंबी और कठिन यात्रा नहीं देखते, केवल सूखी परिणाम को देखते हैं, और वे उसे सद भाग्य कहते हैं, वे प्रक्रिया को नहीं समझते, केवल नतीजा देखते हैं, और उसे संयोग कहते हैं, हर मानव कारिया में प्रियतन है और फल भी है, और प्रियतन कितना शशक्त है, इसे फल से मापा जाता है, यह कोई संयोग नहीं है, कहे जाने वाले उपहार, शक्ती, बहुतिक, बहुत ध और अध्यात्मिक अधिकार प्रेतन के हैं, वे पूर्ण की वे विचार हैं, प्राप्त की वे लक्षे हैं, साकार परिकल्पनाई हैं, वह है परिकल्पना जिसकी तुम अपने मन में परसंसा करते हो, वह है आदर्स जिसे तुमने अपने हर्दे में विराजित कर रखा है, उस मन की शान्ती ज्ञान का एक फुंदर मनी है वह आत्म सय्यम के लंबे और धैर्य पूर्ण प्रयतन का नतीजा है उसकी उपस्तिती परिपक्व अनुभव का और नियम वे विचारों के उच्छ ज्ञान वे कारियकलाब का चिन्ने है हम उसी मात्रा में शान्त होते हैं जितना हम विचार विक्सित अस्तितों के रूप में स्यंकों समझते हैं क्योंकि एसाग्यान विचार के फल्स और रूप निश्चित ही दूसरों को समझने के इक्शमता रखता है और जैसे हम सही समझ को विक्षित करते हैं और कारण वे प्रभाव के आधार पर आंत्रिक भावनाओं वे वीचारों को अधिक स्पष्टता से समझते हैं, हम चीकते चिलाते नहीं और चिंतित वे दुखी नहीं होते हैं, हम संतुलित, वचनबत और शांत रहते हैं। वे लोग जो शांत हैं जिनोंने स्मय को नियंतरित करना सीखा है, जानते हैं कि स्मय को दूसरों के माफिक कैसे बनाया जाए और ये दूसरे बदले में शांत लोगों की अध्यात्मिक समर्थ्या का सम्मान करते हैं और यह सोशते हैं कि उससे सीख सकते हैं और उस पर भरोसा क कर सकते हैं कि जितने अधिक प्रशांत हम बन जाते हैं उतनी अधिक हमारी सफलता हमारा प्रभाव वै अच्छाई के लिए हमारा सामर्थ्य होता है उधारण के लिए सद हरण सी विक्री करने वाले लोग भी जैसे जैसे अपने असनुंaudopone और सम्भाव को बढ़ा देंगे उनकी व्यवसाइक पर चूर्ता बढ़ती जाएगी क्योंकि लोग एसे लोगों के साथ ही काम करना पसंद करेंगे जिनका व्यवहार अच्छा वैस्थिर है शशक्त और शांत लोगों को सदा सम्मान मिलता है वैं उनसे प्यार किया जाता है वैं प्यासी भूमी में च्छाओं देने वाले पेड़ या फिर तूफान में पना देने वाली चट्ठान की तरह होते है शांत हरदे, मीठा स्वभाव वैं संतुलित जीवन की से पसंद नहीं है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता की वर्षा होती है या सूरत चमकता है या इन आशिरवादों को पाने वालों के जीवन में क्या परिवर्तन आते हैं वे हरदम मधूर और शांत रहते हैं वह चरित्र की विशिष्टता जिसे शांतता कहते हैं संस्कृति का आखरी सबक है वह जीवन का फूलना है आत्मा का फलना है वह ज्यान की तरह मुल्यवान है और उसकी सोने से भी ज़्यादा कामना करनी चाहिए हाँ उतकरश्ट सोने से भी ज़्यादा पैसे को पाने की चा कितनी तुछ लगती है जब उसकी तुलना एक शान्त जीवन जो सत्य के सागर में लहरों के नीची आंदी तुपान की पहुंच से परे शाश्वत शान्ती में बसता है हम एसे कितने ही लोगों को जानते हैं जो अपने जीवन को एप्रिय बना लेते हैं जो अपने विस्पोटक गुस्षे के कारण वह सब जो मधूर और सुन्दर है उसे तबाह कर देते हैं जो अपने चरित्र की सिष्टता का नाश कर देते हैं और मन मुटव पैदा कर देते है यह एक प्रशन है कि क्या बड़ी मात्रा में लोग अपने जीवन को तबाह नहीं करते हैं और क्या वे ना समझी और आत्मनियंतरन की कमी के कारण अपने जीवन की खुशियों को मार नहीं देते हम अपने जीवन में एसे कितने कम लोगों से मिलते हैं जो शान्त होते हैं जिन में अद्वुत सिष्टता होती है जो कि एक परिपक्व चरित्र की विशेस्ता है हाँ ए नियंत्रित गुसे से मानोता आवेश में आती है ए नियंत्रित दुख से उत्तेजित हो जाती है व्यगरता और सहियम से प्रभावित होती है केवल वे ज्यानी जिनके विचार नियंत्रित वे शुब्ध हैं आत्मा की तेज हवाओं और तूफानों वे हवा को काबू म मिला सकते हैं तूफान में डावाडोल आत्मा चाहे तुम कहीं भी क्यों ने हो चाहे किसी भी परिष्टितियों में क्यों ने रहते हो यह जानती है कि जीवन के समुंदर में पवित्तरता के द्वीप मुश्कुरा रहे हैं और तुम्हारे आदर्शों का उजला किनारा तुम हैं उसे जगाओ आत्मनियंत्रन सामर्थ्य हैं सही विचार स्रेष्टता है शांतता शक्ति हैं अपने हर्दय से कहो शांत रहो स्थिर रहो धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक.com आपका दिन शुब हो आपका पर दिन शुब दाट्वरोबुक.com